क्या हाले साथ ही हूँ मैं विकास्तों और आपके अपने ट्रस्वादी चैनल स्टेटी फॉर्सिवल सर्फिसेस पे आज आपके समख लेके आ गया है 14 अप्रेल का करण्ट अफेर हिंदी इंग्लीज दोने भाशों में और UPSC, UPSC का IPFO, Other State, PCA, Examination से समंदित जो हमारे आज के important topics है वो यह है करोना वाइरस के खिलाफ Sputnik 5 का टीका आ गया है Emergency use के लिए इसको approval दे दिया गया है Formula 1 racing जो होती है कार वाली वो कह रहा है कि 2030 तक हम लोग carbon neutral हो जाएंगे मतलब जितना सर्जन करेंगे उतना ही हम सेक्वेस्ट्रेट भी करेंगे मतलब उतना हम जो है capture भी करेंगे ताकि वो लोग carbon neutral कहला है भारत उर्जा डैशबोर्ड का 2.0 संसक्रम आ गया है नीतियायोग ने निकाला है भूटान ने अपनी आबादी का लगबग 93 प्रतिशत्ती का करन कल लिया इसके पीछे जो है एक volunteers की फॉज है भूटान के पास में जो बहुत जादा मतलब गार होते हैं इन सब चीवों में और वहाँ पे 2011 से वो लोग कर रहे हैं का क्या नाम है अभी बताएंगे ओडिस्या के चिलका ली जील ठीक इसमें डॉल्फिन की संख्या में व्रद्धी हो गई है चिलका ली जील जो है वो भारत की सबसे वड़ी खारे पानी की जील है ठीक और यह पहले जो रामसार कंवेंचन है उसके Montrex Records जो होते हैं उसमें पहले यह थी अब नहीं है ठीक दो फैक्ट मैंने आपको अभी बता दी और आप लोग को आगे बढ़ने से पहले बता जाते हैं कि EPFO 2020 और UPSC 2021 का complete paid group चल रहा है हमारा ठीक जिसमें test series study material पूरा पीडियो फॉर्मेट में और जो है one to one guidance आप लोग को किया जाता है अगर आप लोग जान करें चाते हैं तो 8564-8050-96960-6089 पे कॉल कर सकते हैं देगे इस पूतनिक फाइब जो है वैक्सीन अब आ गई है हमारे करोना वारिस ने बढ़ने के लिए तीसरी वैक्सीन है इंडिया में पहले कौन से थी कोवी शील्ट की थी आपकी अस्ट्राजनिका के दौरा जो बनाएगी अस्ट्राजनिका ओक्सफोर्ड वाली और दूसरी थी कोवैक्सिन जो की भारत बायोटेक ने बनाई थी ठीक ये करता है में स्ट्री आफ के अंतर नाइस टिक है अगर देखें तो और इस्पूत्निक फाइब जो है इसका विडाउट गाया है यृत प्रॉपर कंट्रोल ट्रेयल की विना क्योंकि अभी ज़रूत है बहुत तेजी से 1,70,000 जो है करीबन रोज केसेस भारत में निकलना है जो कि बहुत ज़ादा है लेंसेट में एक आई थी एक रिपोर्ट आई थी इसमें 91.6 एफिकेसी इसकी बताएगी जो कि बहुत ही ज़ादा है और इंडिया में जो है ये वैक्सीन वोज एप्रूवड इंडिया में एप्रूव होने से पहले उनसर कंट्रियों में भी इमर्जेंसी यूज के लिए इसको एप्रूव कर दिया गया है कोई भी डेफिनिटिव स्टेडीज इस्टेबिश नहीं हुई है अभी तक समझना यहां भी ध्यान से सुनने वली बात है जो भी COVID-19 के नए वैरेंट्स आ रहे हैं जैसे कि South Africa वाला वैरेंट था, UK वाला वैरेंट है उस पर कितना प्रभावशाली है ये वाली वैक्सीन इनकी कोई भी देफिनेट स्टेडी नहीं है दियान रखना वैक्सीन को मतलब हम यूज कर सकते हैं स्टोर कर सकते हैं आसानी से वाटर के फॉर्मेट में माइनस 18 तक और अगर पावडर के फॉर्मेट में 2 से लेके 8 डिग्री सेलसियस तक ठीक, ये थर्ड वैक्सीन है और इसको किस ने बनाया है और ये दो तरीके के जो है डिफरेंट वाइरस जो है उनको यूज करते हैं और कॉमन कोल्ड में जो आते हैं जिसका नाम है एडेनो वाइरस इनको बहुत यादा वी करके भारत वी करके हुमन के अंदर जो है डाला आता ताकि वो लोग वाइरस को जो है रेप्लिकेट ना करता है ठीक, ये एडेनो वाइरस जो है काफी वीकेंड फॉम में है अपने आपको बल्टिपलाई नहीं कर पाता है हुमन के अंतरकत और इसलिए जो है डिजीज नहीं बना पाता है तो ये दो डिफरेंट वाइरस जो है याला वैक्सीन जो है यूस करती है और ये आर अलसो मोडिफाइड तो देट दा वैक्सीन डिलिवर से कोर्ड फॉर मेकिंग करोना स्पाइक प्रोटीन अब अच्छा देखो अब एडिनो वाइरस ले रहे हैं जो कॉमन कोर्ड वाला है अब इसको थोड़ा सा जो है वीक भी इन्होंने बना दिया थोड़ा सा मोडिफाइड भी कर दिया ठीक ताकि करोना वाइरस के तरह आपने देखा होगा ना जो इस पे ये कार्टे से निकले रहते हैं वो स्पाइक प्रोटीन ये प्रोडूस कर सके है ठीक और एक बार जब ये इंसान के अंदर कर डाला था क्योंकि काफी वीकेंड है तो इन्सान के इम्मूनिटी इसको मार देती है और फिर उसके बाद मेमोरी में अपने स्ट्रोगर लेती है अच्छा इस टाइप का अगर आगे आ जाए नैचुरली तो इसको और तेजिसे निस्तान अबूत कर देंगे ये वाली बात है इम यही होता है कि जब रियल वाइरस आये ट्राई करें इन्फेक्ट करने का बॉड़ी को तो इम्मून रिस्पांस हमारा जो है एंटी बॉड़ी स्टेजी से बनाए उसको खतम कर दें और देजिसे पोतनिक ज़ो है डिफेरंट्ट वेक्टरस करता है वेक्टर कैया होता है कि एक तरीके से कैरिये रहता है जो पहुंचाता है ऑन इसको मिलगा करें पूपेर करें सेप्ट वाले उस्ट नसे अच्छे यह कौन रता रहा है चीज Russian Direct Investment Fund RDIF और यह दो शॉट 21 दिन के अंतराल में लगाए जाएंगे और यह कहा जा रहा है कि जो इसका प्राइस है वो लेस दिन $10 पर शॉट होगा ठीक तो 700 रुपए प्रती शॉट से कमा अभी तो काफी सस्ती मिल ले है देखते हैं क्या होगा अपना डॉक्टर रेडी जो है लिबर्टरी हैदराबाद बेस्ट है उनको गौर्वर्मेंट का अप्रूवल मिल गया है कि इस वेक्सीन को यूज करें इंडिया में RDIF जिसके और में में व्यूपर बताया उन्होंने पार्टर किया था डॉक्टर रेडी के साथ में सब्तमबर दोजाब पिछले जाली कर लिया था कि क्लिनिकल ट्राइल करेंगे लेकिन क्लिनिकल ट्राइल कुछ हो नहीं पाए इमर्जेंसी यूज के लिए अप्रूबल मिल गया है किसके दोरा ड्रग जनरल कंट्रोलर जनरल इन इंडिया के दोरा पांच और भी इंडियन कंपनीज हैं जिसने भागिदारी करी है RDIF for Sputnik 5 कौन-कौन से हैं हम लोग ने कल पढ़ा था क्या था बताइए रम्देसिविर वाली जो एंटी वाल ड्रग होती उससे समंदे सबसे बड़ा जो में फ्रक्च्छर हुआ है भाए प्रानि में फिर वेचों वाहलो टैग पनेशिए बायो टेक और सट्राइस बायो फार्मस यह कंफि और आर्म आपकाろ कैनला स्ट्राइटस फार्मा सइंस की ठिक सट्रीस बायो फर्मा अच्छा इसकी एफिकेसी जो है प्रवाकारिता जो है वो जब लॉंच हुआ ये अगस्थ लास्ट इयर ठीक तो रश्या के पुतिन जी ने किया था और नों कहाते हैं मेरी बेटी नहीं भी लगवाया इसारी फिर कॉमुनिटी काफी जो है सैंटिफिक कॉमुनिटी ने की द प्राइल कंडेक्ट हुए रशिया में वाद में लैंसेट में फब्लिस भी ती रिजल्ट उसमें बहुत ज्यादा अच्छी प्रवाकार जो है 91.6 परसंट बताया था कि प्रवाकारिता है इसकी जो की बहुत ज्यादा है करीबन 20 परसंट जादा है जो कोवी शील्ड है भी फेडरेशन इंटरनेशनल आटो मोबील जो है इसने ये इंटेंट अपना बताया है कि 2030 तक हम कार्बन नुट्रल हो जाएंगे और हम सेस्टेनेबल रेशिस करने लगेंगे 2025 तक सेस्टेनेबल रेशिस क्या है अच्छे से अच्छा इरधन काफी दक्ष इरधन का होगी अच्छा यहां पर एक चीज समझने हो लिए है कि फार्मूला वन करेंट जो कार्बन फूट्प्रिंट है मलग कितना कार्बन ये सरजित करते हैं वो दो लाख छपन अजार टन है जिसको अगर आप ऐसे समझो कि 30,000 जो युनिटेट किंडम में हाउस हैं एक साल में उनको जो है उड़जा देने के लिए काफी है और लेकिन सबसेड़ी चीज है जो कार्बन फूरे विश्में इधा होता ले आना उनका सबसेड़ा है उनकी वएसे सरजित सबसेदा होता है जो की बहुत ही कम है ठीक और इस थाई विकास की और फार्मुला वन की रहा है देखेए फार्मुला वन की जो रोड है टूर्ड सस्टेनेबल डवलॉप्मेंट इसमें यहीं है में टेक्नोलोजी डवलॉप्मेंट करते जा रहे हैं और जो मलब इनजन जो है वो लगातार जबतार आ रहे हैं इंटरनल कंबेशन इंजन ज़िम्ठीन जैदा ज्यदा पावर जेनियेट करें कम से कम इर्धन का उपयोग करें कम से कंउर्जन करें यह जो है मतलब कम से कम उर्शर्जन करें यह सबसे इनकी परात्मिक्ता है सरस्टेनेबल डवलॉप्मेंट की बढ़ करते हुए, दोजाब 20 में Formula E, देखे Formula 1 अलग होता है इसे कई सारे संस्कार्ण होता है, उसमें Formula E ने जो है, सबसे पहला ये First Sport बन गया, जिसने Net Zero Carbon Footprint की बात करी थी, और जो प्रोजेक्ट है, Offset इन्होंने अपना Emission भरपाई कर दिया Sixth Season of Electric Racing का ठिक, Electric Racing हो रही थी, तो उसमें, भाई, OutSourcing कमी हो रहा है ठिक, 2030, जो Carbon Neutral Plan हैंका, उसमें यही है कि Reduce करेंगे Environmental Impact Energy Efficient Engine बना के, जो मैंने पहले आपको होता है, F1 जो है, यह committed है To a number of initiative designed to improve engine, engine के efficiency पे सबसे आदा जो हैंका इतना कर देना है कि Reduce करें, fuel का consumption जो है वो कम हो जाए, 50% Across the competition, 2020 में FIA के दोरह Announce किया गया दा कि 100% Sustainable Fuel जो है, डवलोप कर लिया, इन्होंने Engine Manufacturer ने बोला ऐसा और इसकी testing चल ली, 2026 तक हम इसको पूरता यूज़ करेंगे, start करेंगे यूज़ करना, 100% Sustainable Fuel जो है, represent करता है कि Third Generation Mode Advanced Bio Fuel, जैसे Bio Fuel आप लोग बता होगा Ethnol, Bio Diesel ठीक है न, जो कि Bio Mass से बनते हैं, दव्यमान से जो बनते हैं ये Bio Product होते हैं, एक Culture Waste से जो बनते हैं, उचसे बन रहे हैं उन्ही को जो बोला जा रहा है कि Sustainable Fuel है 100% ठीक है न, क्यों क्योंकि इसका कोई भी Impact ज़्यादा पढ़ता नहीं है और ये एक तरीके से देखा जाए तो Bio, जैव जो चीजे, जो Plants आज हैं हम उनसे बना ले रहे हैं ठीक है न, algae और इन सब से बनाते हैं न, शैवाले वाल से बलकि जो Hydro Carbons होते हैं ये सब जो पेट्रोल और ये क्रूड और ये क्या है जो Million Years पहले मर चुके हैं जो Fossil बन गए हैं और वहां से एड़ो कापन निकालने वह होते हैं लेकिन ये अभी के प्लांट जो है रिसेंट्ली उनसे बनाए जा रहा है ये चीज मेंन डिफ्रेंस है दोनों के बीच में FIA ने कहा है कि Ultra Efficient Travel Logistics और ये सब हम यूज करेंगे 2,25 तक हम Sustainable हो जाएंगे Waste जो है Recycle, Reuse, Composed ये सब बनाएंगे ठीक Biofuel क्या होता है? इंडिया की Biofuel की जो है 2018 में आई है नहीं पॉलिसी इस पे पिछे थी बार 2020 में कोशन भी पूछा चुका है मैंने बताया भी था ये Important Topics में था Biofuel जो है Convestible Fuel होता है ये Bio-Mask से बना जाता है जैव द्रविमान से निर्मित दैंशील इरिदन है Hydrocarbon जो है वो ancient plant से बना जाता है Biofuel जो है रिप्लेश्मेंट करते है आपका किसे पेट्रोल, डीजल, जैट फ्यूल ठीक Bio-Diesel जो एथनॉल है उसकी blending की बात करी गई है 2030 से में कितना blend करना है बताई कितना percentage blend करना है जो policy के रमसार दो में टाइप के Biofuel होते है एथनॉल बायो डीजल ठीक एथनॉल एक केमिकल है बायो डीजल एक ओईल है ठीक तो यह थोड़ा सा जो है important था हमारा F1 से समद्दित Carbon Neutral क्या होता है अबने जाना Biofuel क्या होता है जाना आपका Carbon Footprint क्या है मतलब किसी कार को करने के लिए कितना Carbon Coal Surgeon आप करते हो उसको Carbon Footprint बोलते है आसान वार्सा में ठीक अगला जो हमारा टॉपिक है भारत उर्जा डैशबोर्ट 2.0 बिल्कुल सिंपल सा टॉपिक है यह इसमें क्या है कि इंडिया इनर्जी डैशबोर्ट 2.0 अभी लॉंच किया गया नीती आयों के दौरा किया गया सिंपल सइधी बात है यह लेकिन नीती आयों के वाइस चेर्मेन कौन है राजीव कुमार CEO है अमिताब कांत ठीक चेर्मेन कौन होते हैं प्राइम मिनिस्टर ध्यान रगना ठीक इनर्जी का डेटा जितना भी है सब एक जगे आ गया ठीक अब आप उसको ये एक तरीके से बिग डेटा हो गया बिग डेटा का आप क्या यूज करोगे भाई इससे आप इसको एनलेसिस करोगे इससे डिसीन मेकिंग में आपको सहुलियत होगी पॉलियत होगी आप जो है सॉलिड डेटा पे पॉलिसी मेकिंग डिसीन मेकिंग करोगे तो आपके जो आउटपुट है जो आउटकम है वो अच्छे से अच्छे होँगे बस सिंपल सी बात यहां पर यह है नीती आयोग ने जो है जो है आइडी प्रोवाइड जो है सब येरली चीक मतली डेटा भी आपको देगा मंतली डेटा जो भी रिपोर्ट आती है सब कुछ आपको मिलेगा एलेक्टिसिटी पेट्रोलियम नेच्रल गैस सेक्टर जहां से भी इनर्जी का वो बन सकता सारा डेटा एक जगे फीडबैक और सजेशन भी ये लोग रखेंगे ताकि सुधार किया जा सके नेमत रूप से और सेमी आटोमेटर वर्कफलो और ये सारी चीज़े जो होंगी ताकि बेसिक चेक्स एवोइड इनकरेक्ट डेटा एंट्री ये सब भी जो है एवोइड किया जाएगा सिगनिफिकेंस एगी है कि सेंटर इनरजी डेटा बेस बन गया भारत में कंट्री में अब इसमें रिनिवेबल बढ़ना है इनरजी टेक्नोलोजी कौन्स यूज़ करनी है कितना सप्लाई कितना डिमांड है ठीक कितना ऑपरचुनिटी हमें पकितना सस्टेबल टुमारो ब भारत को ठीक सिंपल सी बात है डेटा है अच्छा डेटा है पॉलिसी मेकिंग डिसी मेकिंग अच्छी से करेंगे आउटकम आउटपूट सब बढ़ाएंगे देश के उननती में देश के विकास में मदद करेगा भारत ने ये भूटान ने अपनी आबादी का लगबग 93 प 27 मार्स को जो है इनका देखा जाए तो उन्होंने 93 प्रतिशत तक लोग को वेक्सिनेट कर दिया जो की इनके आँके अगर नंबर्स में देखे तो जी एक छोटा सा हिमाले का किंगडम है इंडिया और चाइना की बीच में जो है मलब है बूटान और देखे कितने बड़े- अगर देखा जाए तो पहले दिन से ही जो है इसने इस्राइल को क्रॉस कर दिया युनाटे स्टेट्स को क्रॉस कर दिया बहरेन को क्रॉस कर दिया और भी अलग-अलग कंट्रीस को क्रॉस कर दिया जो की बहुत तेजी से जो है वेक्सिनेशन कर रहे थे ठीक रैपिड रोल जो है उनको करीबन एक लाग लोग को जो है कर लिया है वेक्सिनेट ठीक भूटान की देखे यह जगह है वूटान यह रहा चाइना इंडिया अभी इसके बारे में उन्होंने कल पढ़ा भी था ठीक रीजन इसके पीछे कारण क्या एक तो छोटी पॉपलेशन है और तेजी स सबसे बड़ी चीज जो है जिसने मदत करें यह आपर यह बहूंज ज्रूप्स है यह इन्हों ने मदत करी कि vaccination तेजी से हो सके इन्हों ने establish किये cold chain storage और ताकि जल्दी जल्दी vaccination ट्राइब हो और भुटान को दिखे जो vaccine दी वो हम नहीं दी भारत नहीं दी ऐसा जन्वरी में लेकिन वो लोग रुके रहे मार्च के लेट तक ताकि वो एक auspices इनकी date थी Buddhist astrology के अनुसार थिक Buddhist जोतिश के अनुसार तब तक वो रुके रहे तब इन्होंना चलू कि और देखे कितना लेट चलू करने के बाद भी कितनी तेजी से इन्होंने जो है vaccination ड्राइब कर लिया डीसुप जो एक प्रोग्राम है वोलिंटियर्स के माँ का यह दोजाग 11 चलू हुआ था और यह highest form of voluntary act है बुटान में सबस्यादा में सवच्छिक अधिनियम जो है मतला सर्वोच रूप है यह वोलिंटियर्स यह औरेंज उनिफॉर्म पहने रहते हैं आपने देखा होगा disaster के टाइम पे चाये टेबल वर्क हो रहा होगा कहीं पे भी तो यह औरेंज उनिफॉर्म वले जरूर आपको दिख जाएंगे यह एक तरीके सोच्छिक काम करने में वोलिंटियर्स हैं ठीक इस एक तरीके से प्रोटेक्ट करता है इंडिया लेकिन प्रॉटेक्ट रेट नहीं है इंडिया का बूटान समयना मेरे बाद प्रोटेक करता कि इसको अपनी भी स्वैचόता है कि वो अपने ही डिजन लेता है थिक इंडिया जो है इंफ़नेश मृटान की फॉरें पॉलि nelेंड पर defense पर commerce पर ठीक और भूटान को सबस्यादा foreign aid भी इंडियास मिलती है भूटान में क्या है कि Indian military training team है इंतरात ठीक 2000 strong है ये भूटान के आर्मी को royal भूटान आर्मी को train भी करती रहती है और corporate भी करती है और भी कामों में प्रचिछन करती रहती है ठीक इंडिया जो है डोकला है और भूटा के बीच में लेकिन इंडिया ने बूटा वोटा की मदद करी ठीक वहां पे रोड़ूटा बनाना चाहा लए ठीक डोकला और जो है इंडिया ने कौन सा यह बहुत इंपोर्टेंट है कौन सा जो है ऑप्रेशन लॉंच किया था कि चाइना को टोकलाम इशूप में बहुत संदर होता है एक बार देखना गूगल के सवन में आ जाएगा और इसा के चिलका जील में डॉल्फिन की संक्या व्रद्य ठीक और एक चीज कोश्चन ही आप लोग से है कि भारत की एक्वेटिक एनिमल कौन सी है वह गैंजेटिक डॉल्फिन है द्यान अखना गैंजेटिक डॉल्फिन ठीक ना की जो यहां पर बात होने वाली इरादवे और यह वाले ठीक डॉल्फिन जो है बढ़ गए हैं ओडि इंडिंग्स यह है कि पॉपलेशन जो है डॉल्फिन की चिलिका में जो की लार्जेस ब्रैकिश खारे पानी की सबसे ओड़ी जील है भारत में उसमें और जो और ओडिशा कोस पर पाई जाती वहां पर देखा गया है कि डबल हो गई तो जो पॉपलेशन है डबल हो गई है आपने अगर आप एरली कंपेर करें तो पिछले साल से कंपेर कें तो तीन स्पेशीज की बात हो रही है आपर ठीक रिकॉर्डेट दूइंग्स इस पांस सो चौालिस इरादवे इरावदी सोरी पांस सो चौालिस इरावदी बॉटल नोज और हमबैक डॉल्फिन कौन कौन कितनी दिखी 544 जो साइजबल ग्रोथ हुई है वो इन पॉपलेशन ऑफ इंडेंजर्ड यह विलुप्त प्राय इरावदी डॉल्फिन जो है इसमें काफी साइजबल ग्रोथ हुई है दोजार बीस में अगर देखा जाए तो यह जो है 146 ती इस साल जो है 162 हो गई और चि मतलब थोड़ा सा देखा है तो कम हो गया पिछले साल से पिछले साल साट थे राजनगर मैंगरूब डिवीजन में इस बार 39 रहे तो चिलिका में तो बढ़े हैं लेकिन राजनगर मैंगरूब में कम हो गए हाइस ग्रोथ जो हुई है वो नोटिस करी गई हम बैक हम बैक ड दोड़ा डॉल्फिन में पिछले साल समझना पिछले साल सिर्फ दो देखे गए थे राजनगर मैंगरूब में इस साल यह 281 हो गये हैं मतलब या तो चुपे हुए थे गई या फिर यह तो ढंग से जंगर्णा नहीं हो थी या जो भी है दो से 281 बहुत बहुत अमेजिंग 144 गुना करीबन हो गया इरावदी डॉल्फिन जो होता है यह यूरी हलाइन स्पेशीज है ऑफ ओशियानिक डॉल्फिन ठीक जो आपका गैंजेटिक डॉल्फिन है कौन सी फ्रेश वाटर वाली है और यह कौन सी यूरी हलाइन है यूरी हलाइन का बतला होता जादा कम हो जाए तो उसको क्या बोलेंगे इस्टैनो है लाइन ठीक रेंज कम हो गई तो चैनो है और जादा है तो यूरी हलाइन तो इरावदी डॉल्फिन जो है वह एक ऑस्यानिक डॉल्फिन है और यूरी हलाइन स्पेशीज है ठीक जो कि पाई जाती है अच्छा इरावदी जो है एक रिवर है कहां पर बताए कौन से कंट्री में रिवर है ठीक तो यह जो यह है यह डिसकंट्रीनियोस सब पॉपलेशन यह पाई आते हैं सी कोस्ट के पास में एस्चेरी रिवर्स में आपका बेयो बेंगॉल साउथ एस्ट एशिया में इंडो पैसिफिक बॉटल जो डॉल्फिन की बात हुई अभी ठीक यह इस्पेशीज पाई जाती है यह मतलब इसे स्पेशीज और बॉटल नोज डॉल्फिन सीधिस पता ही चला है और यह डॉल्फिन साड़े 8 फिट तक की हो जाती है 230 kg की हो जाती है यह कहां पर रहती है वाटर जो है जो की भारत न स्पोर्ट्स ठीक इंडियन ओशियन हम बैक डॉल्फिन जो कूबर निकले वाली डॉल्फिन है इसको सौसा प्लंबिया भी बोला जाता है यह मेंबर है डेलफी नियाडे फैंबली की जो की उकुपाई करती कोस्ट टटिय चेतर जो सदन अफ्रीका ठीक वेस्टन इंडो च किसे इंडो पैसिफिक हम बैक डॉल्फिन की और यहां पर कौन से की बात हो रही थी फैंडिंग्स को अगर देखा जाए तो तीन जो है इसमें से यह आपका हम बैक डॉल्फिन जो है अलग से है यह स्पेशीज है दोजा चौदा में इसा बताया गया इंडियन ओशियन हम इसके बारे में पहले कम जाना जाता था अब जो है यह मोस्ट्रेंड स्मॉल केटेशिन है इन दा रीजन ठीक तो इसी सास में हमारा जो है आज का यह वाला भी कतम होता है अच्छा टॉपिक था और हम आगए अपने फेरोट सेक्शन में जिसका नाम है कौम ने का यह इस प पढ़ते नहीं पढ़के किस तरीकर से एक्जाम में कोश्चन को सॉल करना चाहिए लेमिनेशे मेटेड और अधर ट्रिक्स को यूज करते वह समझते हैं देखिए उम गनौट उम गॉट उम गॉट जो है इससे समंदित कौन से स्टेट्मेंट सही है बताना है यह नागलें ठीक और यह जो नदी है यह नेचरल बाउंडरी है बिट्वीन जैंतिया और खासी हिल्स ठीक गारो खासी जैंतिया ठीक ऐसे ही है ना यह में घाले ऐसे पढ़ता है असाम के नीचे असाम के साउथ में गारो खासी जैंतिया तो यह गारो खासी जैंतिया या फिर ऐसे होता गारो खрасी जैंतिया, बताइए कौन सा जो है पैंटन सही है, यह वाला पैंटन सही हैं कि यह वाला सही है और यह जो नैच्रल बॉनरी बनाती ही, यह यह अम गौवर भालाitt जो रिवर है, किसकी पर बीच में, जैंतिया और खासी हिल्ज के बीच में में गाले में पाई आती है तो यहां पर देखें यह river है में गाले की और इसमें resistance काफी जाएदा एक hydro electric project बनाया जारा है 210 Megawatt पे ठीक तो इसमें काफी इसका विरोध हो रहा है at least 12 villages है में यह इसका विरोध कर रहा है ठीक तो इसलिए important है काफी और यह सबसे जो है it is considered to be the cleanest river बहुत जाले important है समझना ठीक अगला जो हमारा जो question है वो है advanced antiquities management system ठीक आपने देखा हो जो पुरानी चीजे होती है पुरावशेश प्रवंदन प्रणाली उन्नत पुरावशेश प्रवंदन प्रणाली से समंदित कथन गलत है यह पूछा गया है ठीक यह introduce किया गया अभी केडला government के द्वारा नहीं गोवा के द्वारा तो पहला गलत हो गया तो यह सही हो सकता है ठीक और एक ही option में दे रखा तो यह वाला option हो जाएगा लेकिन फिर भी चलिए और पढ़ लेते हैं जो यह आम्स हैं वाला ठीक गोवा गोवर्मेंट के द्वारा निकाला गया है इसमें 83-83 एंटीकुटी जो एड़ प्रजेंट इस एमड एट प्रवाइडिंग क्विक इंफॉर्मिशन एंटीकुटी के बारे में जो सॉफ्टेयर और जितने भी पूरा शेर्स हैं उनके बारे में सॉफ्टेयर मे पीचे वैसे इसको भी यहां पर किया जाएगा तो इसी साथ में आज का सेशन कतम होता है अगर आप लोग को पसंद आए तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए और कमेंट जो करिए जो भी मैंने आप लोग से कोशन पूछे हैं ताकि आप लोग का दिमागी जो है एक्सराइज होती रहे और आप लोग जो अपना सेलेक्शन सुनेचित जरूर करें आप लोग को अगर हमारा कंटेन अच्छा रखता है तो आप लोग अगर परस्नल गार्टन चाहते हैं तो आप लोग हमारा UPSC 2021 का कंप्लीट पेड ग्रूप या फिट टेस सीरीज और EPFO 2020 बीज का कंप्लीट पेड ग्रूप या फिट टेस सीरी जोइन कर सकते हैं इन दो नमबरों पर कॉल करिए और ज्यादा जानकरी के लिए 85648053096089 ठीक तो चलिए फिल से आप से मुलाग आता हुए कल सुबाद 6 वज़े गरम प्याली के साथ में तब तक लेते हैं आप जाहें जावरत ओल देवरी बेस्ट हैं